हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम वो सब टॉपिक्स पढ़ने जा रहे हैं जो आपको ऑलरेडी आपने ऑलरेडी पढ़े हैं, टेंथ में, एलेवंथ में पढ़े हैं। This is sub topic number 8.17। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Nuclear Fission क्या होता है, फिर सब टॉपिक्स एट पॉइंट एट पॉइंट एटीन पढ़ेंगे Nuclear Fission क्या होता है, Nuclear Fission क्या होता है 8.17 में पढ़ेंगे, फिर Nuclear Fusion पढ़ेंगे 8.18 में। तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी पढ़ा है, आपने पढ़ा है, टेंथ में पढ़ा है, एलेवंथ में भी पढ़ा है। सो डेफिनेशन ऑफ Nuclear Fission क्या है? It is process of splitting of heavy nucleus. अगर जो हैवी न्यूक्लियस होते हैं जिनका atomic number greater than two two thirty होता है, जो mass number greater than two thirty होता है, तो वो डिसइंटीग्रेट होता है। तो यहाँ पर into two or more nuclei वो डिसइंटीग्रेट होता है with the release of large amount of energy. So nuclear Nuclear Fission है, it is a process of splitting of heavy nuclei. It is a process of splitting of heavy nucleus into two or more lighter nuclei with increase of large amount of energy. Usually जो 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 एटम जो एटम जिनका एटम मास ग्रेटर होता है 230 से, वो वो डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं into uh, two or more lighter nuclei with uh, with the release of a large amount of energy. यहाँ पर हम देखेंगे when when uranium atom is bombarded with slow neutrons it splits into barium and krypton. जब यूरेनियम एटम को हम बम्बार्ड करते हैं विद स्लो न्यूट्रॉन्स तो ये अनस्टेबल बनता है। जैसे ये यूरेनियम नाइन्टी टू टू थर्टी फाइव इसका यहाँ पर एटम एटमिक मास है, तो जब हम ये न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन से इसको स्लो न्यूट्रॉन से बम्बार्ड करते हैं तो ये स्प्लिट हो जाता है। ये पहले बनता है अनस्टेबल, वो जब न्यूट्रॉन से बम्बार्डमेंट करते हैं तो इसका ये बनता है एटमिक मास 236 बनता है, ये अनस्टेबल बनता है। तो फिर ये स्प्लिट हो जाता है इंटू टू लाइटर न्यूक्लियर में, टू और मोर लाइटर न्यूक्लियर में स्प्लिट हो जाता है। जैसे ये यूरेनियम एटम जो है ये बेरियम बेरियम और क्रिप्टॉन में स्प्लिट हो जाता है। बेरियम का एटम नंबर 56 है और मास नंबर 141 है, और क्रिप्टॉन का एटम नंबर 36 है और मास नंबर 92 है। वो इसमें ये टू नाइट्रल नाइट्रल लाइटर न्यूक्लियर में डिसइंटीग्रेट हो जाता है और प्लस मोर न्यूट्रॉन्स जो न्यूट्रॉन्स जनरेट होते हैं और with a with a release of large amount of energy 200 milli electron volt जो है रिलीज एनर्जी होती है। So per fission the neutrons produce after fission are called secondary neutrons. वो आफ्टर फिशन के बाद जो न्यूट्रॉन्स प्रोड्यूस होते हैं उनको बोलते हैं सेकेंडरी न्यूट्रॉन्स। यहाँ पर देखते हो आप बच्चों, you will understand it in a better way कि यूरेनियम एटम जब बम्बार्ड करते हैं हम स्लो मूविंग न्यूट्रॉन से, स्लो न्यूट्रॉन से, तो ये स्प्लिट अप हो जाता है। पहले ये अनस्टेबल हो जाता है, उसके बाद ये स्प्लिट अप हो जाता है into with emission of three more neutrons along with 200 milli electron volt of milli energy per per fission. तो ये बेरियम और क्रिप्टॉन में जो है two or more lighter nuclei में ये ब्रेकअप हो जाता है और with release of large amount of energy. तो यहाँ पर देखते हो आप the energy release appear in the form of gamma rays. Kinetic energy of barium और क्रिप्टॉन जो है and kinetic energy of release neutron जो है, वो जो एनर्जी रिलीज होती है यहाँ पर, द एनर्जी रिलीज, यह हमें यहाँ पर नोट करना है कि जो the energy released appears in the form of gamma rays, जो यहाँ पर एनर्जी रिलीज होती है that appear in the form of the gamma rays. Kinetic kinetic energy of barium atom and kinetic energy of the krypton atom and the kinetic energy release neutrons, ये सारा जो एनर्जी है that is that that energy release appears, the energy released appears in the form of the gamma rays. The energy released appears in the form of the gamma rays. Kinetic energy of the barium and krypton uh, atoms and kinetic energy of the neutrons released. तो यहाँ पर इस फिगर में से आपको देखते हो कि कैसे रिलीज होती है energy. The energy released appears in the form of gamma rays, kinetic energy of barium and krypton atoms and the kinetic energy of the neutrons released neutrons. यहाँ पर ये जो calculation reveal that 235 grams of uranium जो है, जो 235 ग्राम्स ऑफ यूरेनियम जो है on complete fission releases energy equal to burning of about 600 tons of coal. जो कैलकुलेशन रिवील की गई है कि जो जब ये जो 235 ग्राम्स ऑफ यूरेनियम जब इसका कंप्लीट फिशन हो जाता है, इसमें से एनर्जी रिलीज़ होती है और वो एनर्जी रिलीज किसके बराबर हो, जो एनर्जी रिलीज़ होती है वो किसके बराबर होती है, वो होती है बराबर about 600 tons of the coal. So ये हमने पढ़ा पेज नंबर 122 पर हमने पढ़ा Nuclear Fission क्या होता है। This is sub topic 8.17। So we will continue the nuclear fission in the another video. उसमें हमने Nuclear Fission के बारे में पढ़ेंगे और डिफरेंस बिटवीन Nuclear Fission और फ्यूजन के बारे में पढ़ेंगे। So we will continue the next video.